अस्सलाम वालेकुम। मैं यहाँ आने पर ना ना मंच पर सभी शायर साहिबान का तहे दिल से स्वागत करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ, welcome करता हूँ। और आप सभी लोग जो हैं हज़रात यहाँ आए हैं, नूह और मेवात के तमाम इलाके से आए हुए बहुत ही काबिल एहतराम मुअज़्ज़िज़ शख्सियत यहाँ मैं देख रहा हूँ। मैं सभी का यहाँ आने पर शुक्रिया अदा करता हूँ और ख़ास तौर पे इसलिए कि जो आज का ये प्रोग्राम है इसमें हौसला अफजाई के लिए आप लोग यहाँ आए। बहुत से साथी दिल्ली तक से आए हैं, मेवात से ताल्लुक़ रखने वाले, राजस्थान के भी हैं। और मैं भाई मोहम्मद याया सैफ़ी का कि जिन्होंने ये प्रोग्राम किया और हमें मौका दिया इतने देश के शानदार शायरों से आज कलाम सुनने का हमें मौका मिलेगा, इसके लिए मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ उनका। और ये भी उनसे मैं अपील करता हूँ कि वो इस तरह के प्रोग्राम मेवात में जगह जगह करें और ये मैं उनसे अपील करता हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छा एक ये ऑर्गेनाइज़ किया है सारा, क्योंकि चार पाँच दिन पहले चार नवंबर को उन्होंने ये बताया था कि भाई ये प्रोग्राम है, तो सुन के बड़ा अच्छा लगा क्योंकि चार नवंबर को भी हमेशा करते हैं, लेकिन इस बार क्योंकि हरियाणा का पचास वर्षीय स्वर्ण जयंती मना रहे हैं तो हरियाणा उर्दू अकेडमी करती है, तो तीन तारीख को उन्होंने प्रोग्राम नहीं किया था। और अब क्योंकि यहाँ पे आने के बाद लग रहा है कि देर से आने के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन ये देरी का ज़िम्मेदार मैं नहीं हूँ। पूरे ज़िम्मेदारी से कह सकता हूँ कि सौ परसेंट सैफ़ी साहब और ये ऑर्गेनाइज़र हैं। मैं बिल्कुल नौ में पौने आठ बजे आ गो और पौने आठ बजे मैंने नू कह दी कि भाई मैं आ जाऊँ, नू ना जी देर हो रही है, अभी देर ठहरो। इनने ठहरा ठहरा के नू को साढ़े आठ बजे आयो। अब साढ़े आठ बजे के चक्कर में आप सभी जानो कि राजनीतिक आदमी है, कोई ना कोई मिलने वाला हो जाए। अब वह टाइम फिर मिलने वाले आ गए और वहाँ में देर होगी नहीं। मैं नू कह रहा हूँ भाई कि साढ़े आठ पौने आठ बजे सही आगो, टाइम से पहले चलो। मैंने कही बाबा जो शेर कहाँ उनसे शायर कहाँ, जो शेर कहे शेर से ही डर लगे और वहाँ से तो घणो लगना चाहिए। जब शेर से ही डर लगे तो जो शेर जा जा सु जहाँ सु आ रहा है वहाँ से तो घणो डर पड़ना चाहिए ना। मैं पौने आठ बजे करेक्ट आ गो, मेरे मोबाइल में या चुगल में नंबर है गो, अपर कहीं ने रास्ता ही ना दियो आने को। और जब साढ़े आठ बजे गाड़ी लगवाई, जब कोई कोई दिक्कत आ गई, परेशानी आ गई तो, लेकिन इसके लिए आप सबको तकलीफ हुई, वेट करनी पड़ी, इंतज़ार करना पड़ा, इसके लिए मैं आप सबसे माफ़ी चाहता हूँ। और आप सबका एक बार फिर यहाँ आने पर, ख़ास तौर पे आप जो मंच पे विराजमान शायर साहिबान हैं, इनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और एक बार फिर मैं आप इनका धन्यवाद करता हूँ और एक बार फिर न्योता देता हूँ कि इंशाअल्लाह दोबारा जल्दी हम लोग करेंगे और उस लेवल पे ही आएंगे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और भाई मोहम्मद जी या सैफ़ी को मैं एक बार फिर मुबारकबाद देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद।